अगर हम molality को डिफाइन करें तो molality कैसे क्या होता है, that is moles of solute present in per KG solvent. But अगर सॉल्वेंट को हम देखो, हमने स्टार्टिंग से ही आपको बताया है कि अगर सॉल्यूशन बनाते हैं तो पहला मटेरियल सॉल्वेंट होगा which is a, solute क्या होगा second material which is B होगा। तो यहाँ पर N B by W A, ये ग्राम में है इसलिए इसको हम किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये थाउजेंड से। W A is the mass of solvent, W A क्या है, मास ऑफ सॉल्वेंट है, ठीक है। अब यहाँ से इसको सॉल्व करें, अगर देखें तो ये कैसे सॉल्व करेंगे, तो W A weight is equal to क्या होता है, moles of A into molar mass होगा। ये बेसिक यूज कर रहे हैं हम लोग, moles equal to weight by molar mass होता है, तो वेट इक्वल टू क्या हो जाएगा,
नहीं आ रही।
तो ये इसके क्या बोले,
आवाज अच्छे से नहीं आ रही। नेटवर्क प्रॉब्लम आ रहा है शायद।
नहीं नेट तो ठीक है, नेट ठीक ठाक है। तो यहाँ पे देखो क्या है, वेट is equal to क्या है, N A into M A, ये वेट हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पर देखो क्या लिख रहे हैं, molality is equal to N B into thousand divide by क्या लिखेंगे, N A into M A. M A is basically क्या है, मोलर मास किसका, ये मोलर मास किसका है, सॉल्वेंट का है ना। ये बेसिकली मोलर मास किसका है, ये सॉल्वेंट के लिए हम लोग बात कर रहे हैं कि सॉल्वेंट का मोलर मास है। अब यहाँ पर देखो mole fraction की एक प्रॉपर्टी हमने आपको बताया था कि ratio, ratio of mole fraction of two component is equal to the ratio of their moles. ये एक प्रॉपर्टी पढ़ाया था कि ratio of mole fraction of two component is equal to ratio of their moles. तो बेसिकली देखो यहाँ पर अगर हम कहते हैं कि अगर X B by X A लिखें, that is ratio of mole fraction of two component is equal to क्या होगा, रेशियो ऑफ their क्या हो जाएगा, ये मोल्स हो जाएगा। तो इसी चीज़ों को अगर हम यहाँ पर लिखें तो molality किसके बराबर हो जाएगा, X B into thousand into X A into क्या हो जाएगा, ये एम ए। तो यहाँ से इस तरीके से एक रिलेशन है किसके, molality और molality और इसके बीच में अगर हम रिलेशन की बात करते हैं तो बेसिकली क्या है, ये X B that is mole fraction of solute, ये क्या है mole fraction of solvent, ये थाउजेंड और ये मोलर मास। तो that is, it is the relation between molality and mole fraction. ये रिलेशन याद रहेगा।
आपकी आवाज अच्छे से नहीं आ रही। ठीक से आ रही है सर आवाज, थोड़ी क्लियर नहीं।
ठीक है, तो ये रिलेशन यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। अब अगर इसके न्यूमेरिकल्स, न्यूमेरिकल्स अगर हम लोग देखें कि इसके न्यूमेरिकल्स कैसे सॉल्व करते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन गिवन रहेगा, find, find molality of aqueous KOH if its mole fraction is 0.2। तो यहाँ पे हम लोग क्या कह रहे हैं, find molality of aqueous KOH if its mole fraction is 0.2। तो देखो यहाँ पे दो दो रिलेशन के हम लोग बात करते हैं, कुछ कुछ रिलेशन हम लोगों ने पढ़ा है। जैसे ये एक्वस है, एक्वस फॉर्म का मतलब है कि पानी होगा उसके साथ में। तो if mole fraction of, mole fraction of KOH कितना है, 0.2 है, तो mole fraction ऑफ पानी कितना हो जाएगा, एच टू ओ कितना हो जाएगा बताओ, 0.8 होगा, 0.8, because sum of mole fraction of a mixture is always equal to 1। तो कभी भी किसी मिक्सचर के mole fraction का सम किसके बराबर हो जाएगा, 1 के बराबर। तो ये 1 के बराबर होता है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम देखें एक्वस फॉर्म में तो मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट कितना हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा, because it is aqueous और ये पानी है तो इस हिसाब से लेके चलेंगे। नाउ अभी थोड़ी देर पहले हम लोग देखे थे कि molality is equal to क्या होता है, X B into thousand divide by X A into क्या था, एम ए। तो एक्स बी का फॉर्मूला, एक्स बी देखो सॉल्यूट है, तो सॉल्यूट क्या है आपका 0.2 है, इसकी वैल्यू क्या है 0.2 इंटू थाउजेंड बाई क्या हो जाएगा 0.8 इंटू क्या हो जाएगा 18 हो जाएगा, 0.8 इंटू 18। सॉल्व करोगे तो वन बाई फोर। अच्छा थाउजेंड बाई एटीन ये वैल्यू तो जो है तुम्हारा जाना पहचाना वैल्यू है, ये कौन सी वैल्यू है 55.5। तो इसकी mole fraction कितना आ जाएगा, इसको डिवाइड करोगे तो 4 आएगा, one by four into fifty five point five five and the unit is mole per KG. तो इसको हम लोग इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, that is one by four fifty five point five five mole per KG. तो ये टॉपिक यहाँ तक क्लियर है।
अच्छा, इस, इस क्वेश्चन को हम एक और तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, that is by assumption. That is by assumption. Assumption का मतलब क्या है? Let N total is equal to 1। अगर हम एन टोटल क्या ले ले, 1 ले ले, तो mole fraction किसके बराबर होता है? Moles of particular substance divide by total moles. तो अगर एन टोटल 1 है, it means क्या हो जाएगा, मोल्स ऑफ के ओ एच ये कितना हो जाएगा, बोलो 0.2 ही रहेगा। और मोल्स ऑफ वाटर कितना हो जाएगा, मोल्स ऑफ वाटर क्या हो जाएगा, ये 0.88 रह जाएगा। अब यहाँ से वेट ऑफ वाटर निकाला जा सकता है, सॉल्वेंट, ये क्या हो जाएगा, 0.8 इंटू एटीन, 0.8 इंटू क्या हो जाएगा, 18, ये इस हिसाब से। नाउ अगर हम बात करते हैं कि मोलैरिटी, तो मोलैरिटी किसके बराबर होता है, N B into thousand by W A, ये किसमें होता है, ये ग्राम में। और जब भी हम मोल्स को वेट में कन्वर्ट करेंगे तो ये ग्राम के फॉर्म में ही जाएगा। तो इस फॉर्मूला पर अगर हम लोग लगाएँ तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट कितना है, 0.2 इंटू क्या हो जाएगा, 1000 डिवाइड बाई डब्ल्यू ए कितना है, मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है, 0.8 इंटू क्या हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा। देखो दोनों वैल्यू सेम आ रहा, हमने यहाँ पे फॉर्मूला यूज किया तब बनाया, यहाँ पर क्या किया, that is by assumption कि अगर mole fraction इतना है तो एन टोटल ले ले, अगर आप चाहें तो एन टोटल 10 ले ले, 50 ले ले, 100 ले ले, कोई फर्क नहीं पड़ता, molality will remain same, molality में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो कैसे molality और mole fraction के क्वेश्चंस आते हैं, ये चीज़ें क्लियर है? इससे आगे बढ़े फिर हम लोग, इससे आगे बढ़े। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि ये तो mole fraction गिवन था, molality पूछा, कभी-कभी आपसे ऐसा पूछा जा सकता है रिवर्स में, find mole fraction of, of 0.25 molal solution of aqueous NaOH। Now this time क्या है, आपसे क्या पूछा जा रहा है, find mole fraction of 0.25 molal. Molal word का मतलब होता है molality, और अगर मोलर रहता तो मोलैरिटी होता। तो find the mole fraction of 0.25 molal aqueous NaOH ये पूछा जा रहा। इसका क्या मतलब हो गया कि इस क्वेश्चन में देखो सॉल्यूशन की अगर बात करते हैं तो गिवन क्या, molality कितना गिवन है 0.25, और इसका यूनिट आपको भी पता है कि ये क्या हो जाएगा मोल पर केजी, और एक्वस है इसका मतलब है कि वाटर है, तो वाटर है तो एम ए कितना हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा। अब इसको कैसे सॉल्व करोगे, तो यहाँ पर अगर मान लो कि mole fraction of NaOH की अगर बात करते हैं कि अगर x है तो what is the mole fraction of water, 1 minus x. अगर mole fraction NaOH का x होगा तो वाटर क्या हो जाएगा, 1 माइनस एक्स, क्योंकि ये प्रॉपर्टी का है। तो नाउ हम लोग आते हैं फॉर्मूला पर। तो molality किसके बराबर होता है, that is moles of solute into thousand by mole fraction of solvent into क्या होगा, इट्स मोलर मास। तो देखो यहाँ पर molality कितना है, 0.25, ये क्या है, x into thousand divide by one minus x into क्या हो जाएगा, 18। क्या इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल सकते हैं हम लोग? X की वैल्यू है ना, x की वैल्यू इसको हम लोग यहाँ से आराम से निकाल सकते हैं। तो एक तरीका ये है कि भाई आप इसको इस तरीके से सॉल्व करिए। देखो हम हर बार हर चीज़ों को दो तरीकों से बता रहे हैं। एक बता रहे हैं कि भाई ठीक है, आपको अगर फॉर्मूला की जानकारी है तो फॉर्मूला के अकॉर्डिंग बना लीजिए। एक चीज़ है जो हम बेसिक कंसेप्ट के बारे में बात करते हैं कि आप बेसिक लगाइए और बेसिक सॉल्व करिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर molality जो है वो 0.25 दिया हुआ, that is mole पर केजी, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यही हुआ ना कि 0 पॉइंट, इसका मतलब यही हुआ कि 0.25 mole NaOH, NaOH is present in 1 kg water, यही मतलब हुआ इसका। Molality को कैसे डिफाइन करोगे? That is moles of solute present in per KG solvent. तो अगर molality 0.25 है, it means 0.25 mole NaOH is present in 1 kg water, यही होगा इसका मतलब। अब यहाँ से इसका मोल्स तो गिवन हो गया, मतलब हम लोगों ने मोल्स ऑफ NaOH निकाल लिया, कितना है 0.25। तो मोल्स ऑफ वाटर भी निकाल लीजिए। मोल्स ऑफ वाटर कितना आ गया, 1 केजी का मतलब 1000 ग्राम, 1000 बाई 18, तो ये आ जाएगा 55.55। अब यहाँ से देखो ये हम लोगों ने सिर्फ बेसिक लगाया, तो mole fraction of NaOH कितना हो जाएगा, that is moles of NaOH divide by total moles. तो NaOH का मोल्स कितना है, 0.25 डिवाइड बाई टोटल मोल्स कितना है, 0.25 प्लस 55.55। ये फॉर्मूला यूज करिए बनाइए, ये बिना फॉर्मूला यूज करके बनाइए। दोनों तरीका अगर सीख जाते तो कोई ना किसी ना किसी तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन बन ही जाएगा।